जय हिंद दोस्तों, तो आइए आज के इस सेशन में हम लोग नए खबर की ओर चर्चा करने वाले हैं। हम लोगों का खबर आज का ये है, narendra modi एक विदेशी दौरे पे जाने वाले हैं। अब विदेशी दौरे पे कौन सा देश जाने वाले हैं? विदेशी दौरे पे narendra modi america देश जाने वाले हैं। यह खबर इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि हाल ही में हुए bharat और america के बीच मीटिंग में bharat ने अमेरिकी को, america के फैसले को अस्वीकार कर दिया है, यानी साफ मना कर दिया उसके फैसले को मानने से। अब ऐसा क्यों किया, अब हम लोग इसके बारे में जानते हैं। हाल ही में bharat के विदेश मंत्री और america के बीच कुछ फैसले हुए थे, जिसमें bharat के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने america का फैसले को मानने से साफ मना कर दिया। america यह कहना चाह रहा था कि तुम भी हमारे साथ नाटो प्लस में जुड़ जाओ, हम लोग नाटो को मिल, नाटो में सभी लोग जुड़ के एक महान शक्तिशाली राष्ट्र बन जाएंगे, महान शक्तिशाली एक संघ बन जाएंगे। ऐसा america का कहना था bharat को जोड़ने के लिए। और ऐसा america इसलिए कर रहा है क्योंकि उसका सिर्फ एक ही मकसद है दुनिया में, सिर्फ चीन को कंट्रोल करना। चीन को वह चारों तरफ से घेरना चाहता है, फिलिप वह चीन को चारों तरफ से घेरना चाहता है। चारों तरफ से घेरने के क्रम में एक इंडिया भी है और इंडिया को भी वह नाटो प्लस में जोड़ना चाहता है जबरदस्ती। हमारे जो विदेश मंत्री है वह तो कोई एगी दोगी आदमी है नहीं, वो तो अपने ही यूपीएससी क्वालिफाइड व्यक्ति है। उन्होंने अपने ही साफ मना कर दिया कि जाओ, हम तुम्हारे इस फैसला को नहीं मानेंगे, तुम्हारे इस फैसला को हम साफ इनकार करते हैं। हमारे एस जयशंकर साहब काफ़ी विद्वान है, तो उन्होंने साफ साफ मना कर दिया। अब ये दौरा इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि पहले इधर हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अमेरिकी फैसले को ठुकरा दिया है, यानी उससे उसमें जुड़ने से साफ मना कर दिया है, america को सदमा लगा दिया है, सदमा में पहुंचा दिया america को। अब इधर से narendra modi जो है वो अमेरिकी दौरे पे जा रहे हैं, उनके परिवारों के साथ बैठकर खाना खाना है। narendra modi अमेरिकी दौरे पे 21 व 22 जून को जा रहे हैं, यानी 21 जून को वह वहां पे पहुंच जाएंगे। bharat के प्रधानमंत्री narendra modi america जा रहे हैं। america जाने के बाद वहां पे 21 जनवरी को america में पूरा joebiden के फैमिली के साथ वहां पे भोजन करने वाले हैं। और इस सभा में और इस सभा में 120 लोगों से ज्यादा 120 लोग से ज़्यादा की होने की संभावना जताई जा रही है, यानी 120 लोग से ज़्यादा वहाँ पे इकट्ठे होंगे इस सभा में। अब हम लोगों को यह देखना है कि bharat के विदेश मंत्री एस जयशंकर को इस फैसले के ठुकराने के बाद भारतीय प्रधानमंत्री narendra modi को america में आदर व सत्कार मिलता है कि नहीं, भरपूर सम्मान मिलता है कि नहीं, और वहाँ पे इस फैसले में क्या होने वाला है हम लोग जरूर देखेंगे। अब america फिर से पुटियाने की कोशिश कर रहा है इंडिया को, अब किस ढंग से पुटियाएगा वो हम लोग को देखते हैं। america जो चाल चल रहा है वह बिल्कुल सही है। चाइना हर देशों के लिए सिरदर्द बन गया है, यहाँ तक कि इंडिया के लिए हम लोगों का भी सरदर्द है। लेकिन एक समस्या हम लोगों का यही है, हम लोग नाटो में यदि जुड़ जाएंगे इंडिया वाले तो जितना हम लोग नाटो का फायदा नहीं उठा लेंगे उससे ज़्यादा सिर्फ अकेले america ही हमारा फायदा उठा लेगा और हर बात पे सिर्फ और भी धमकाना शुरू कर देगा चाइना को लेकर। इसलिए हम लोग अभी तक नाटो में नहीं जुड़ चुके हैं। आप लोगों का एक सवाल होगा कि क्या bharat को ही ऑफर करता है कि नाटो में जुड़ जा, चाइना को वह ऑफर नहीं कर रहा है? नहीं, ये गलत है कि चाइना को भी वह कई बार नाटो में जुड़ने के लिए ऑफर कर चुका है ताकि वो रूस का कंट्रोल कर सके। चाइना भी ने नाटो में, नाटो प्लस में जुड़ने के लिए साफ साफ मना कर दिया और इंडिया भी वही काम कर रहा है।
हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि यूक्रेन को उकसा उकसा कर मारा है अमेरिका। ये चोटा इतना कमीना है अमेरिका की यूक्रेन को इन्होंने काफ़ी हद तक उकसाया और रूस से लड़वा दिया। रूस से लड़वाने के बाद सिर्फ और सिर्फ अमेरिका का फायदा हुआ इसमें डायरेक्टली। इन्होंने करोड़ों डॉलर का इतना हथियार अपना एक्सपोर्ट किया है यूक्रेन के लिए और यूक्रेन इस वार के लिए यूक्रेन को दिया है। उसी प्रकार से ये इंडिया को उकसा रहा है नाटो में जुड़ने के लिए, तो कभी चाइना को, दोनों में से जो भी जुड़ जाए या नाटो में जोड़ने के लिए इनको उकसा रहा है और ऐसा ही करना चाहता है ताकि फिर से इंडिया चाइना के बीच बवाल हो और वह अमेरिका है वह अपना हथियार रूस को, अपना हथियार भारत को बेच सके। आप लोगों को पता होना चाहिए कि भारत ने अमेरिका और रूस पर अब धीरे धीरे अपना हथियार का बोझ कम करते जा रहा है। वह दूसरे देशों से कुछ कुछ खरीदता है, जैसे राफेल विमान फ्रांस से लाया, मिसाइल इजराइल से ले आता है। इस प्रकार से दूसरे देशों से वह खरीदना शुरू कर दिया और अमेरिका व रूस पे इसका बोझ कम करते जा रहा है दिन प्रतिदिन। अमेरिका सोच रहा है चोट्टा ये भारत वाला अब लड़ काहे नहीं रहा है, ये चोट्टा यहाँ से अब खरीद काहे नहीं रहा है हमारा यहाँ से हथियार। उसको दुनिया में अमेरिका ये ऐसा है, अमेरिका चोटा इतना कमीना देश है दुनिया में, इतना दुनिया का सबसे कमीना देश अमेरिका है। ऐसा इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि वो दुनिया में तमाम देशों को लड़ाते हुए भूलता है और अपना हथियार वहाँ पे बेचता है। अमेरिका एक व्यापारी बन गया है जो दुनिया में अपना सिर्फ हथियार को एक्सपोर्ट करता है, अपना हथियार को बेचता है। उससे उसका हथियार का प्रचार होता है। प्रचार प्रसार होने के बाद दुनिया के तमाम देश जो लड़ भी नहीं रहे वो भी उनका हथियार को खरीद के अपने स्टॉक में रखते हैं। ऐसा अमेरिका का नीति है। जो भी अमेरिका में आता है यही काम करता है। ये छोटा बार जो joebiden है, जो बुढ़ऊ आता है आया है, इसको तो कोई वैल्यू नहीं दे रहा है। इसको जो है किम जोंग जो पगला है नॉर्थ कोरिया का, वो तो इसको खड़े इसको बम मारने के जापान पे धमकी दे देता है, इससे डरता ही नहीं है। अबर जो है इंडिया भी तो इसका कोई कहना मानता नहीं, सेंसेंस लगाओ सेंसेंस लगाओ, कितना सेंसेंस लगा रहा है रूस से इन्होंने तेल खरीदने के लिए, हमारा इंडिया तो माना नहीं। चाइना भी उसी तरह है, चाइना भी उसका कोई बात मानता ही नहीं है। इस बुढ़ऊ का अगर वैल्यू थोड़ा घट गया है, जब तक ट्रम्प था ना उसका थोड़ा सा महत्व, उसका थोड़ा सा वैल्यू लोग समझ रहा था। बुढ़ऊ, ये बुढ़ऊ joebiden से अगर अमेरिका संभल नहीं रहा है। अब ये जो छोटवा अमेरिका है वो भारत को बहुत ही हद तक फुसलाने की कोशिश कर रहा है, वो भारत को अपने में नाटो प्लस में जोड़ने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये अमेरिका को पते नहीं है कि भारत उसका बाप है। सो यहाँ ये बुढ़ऊ joebiden को क्या लगता है कि यहाँ लड़की को यहाँ फुसला के लेकर भागना या बहला फुसला कर लेकर भागना, इसको यही लगता है। भारत को ऐसा लगता है कि भारत को तुरंत फुसला लेंगे। कौन चाहिए यहाँ भारत, यहाँ दाल भात के कोर है जो यहाँ तुरंत इतना आसान लगने लगा है। joebiden बुढ़ऊ को समझ में नहीं आता है कि इसका बाप इंडिया ही है। हर अमेरिका में अभी जितने भी कर्मचारी कर, कार्य करते हैं उसमें से लगभग फोर्टी परसेंट यानी थर्टी से फोर्टी परसेंट के बीच में इंडियन ही है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो अभी गूगल का सीईओ है जो वो इंडिया का ही था, इंडिया के तमिलनाडु से वो बिलोंग करता है। उसी प्रकार से जो कल्पना चावला थी वह भी इंडियन ही थी। इसको पते नहीं है सब हमारे यहाँ जो भी आते हैं महान वो इंडियन ही रह, रहता है। सो वहाँ तो इतना भी अल्बर्ट आइंस्टीन भी था, वो भी अमेरिका का नहीं था, वो भी जर्मनी का भागा हुआ था।
america से दोस्ती करना समझ लो मोहब्बत के रास्ते में मेडिकल खोलना हुआ, एक पैर केले के छिलके पे होना और दूसरा पैर कब्र में होना। america कभी भी सच्चा दोस्ती करता ही नहीं है, america कभी भी धोखा दे सकता है। उसी प्रकार से इंडिया के बीच हुआ है, इंडिया के साथ कई बार हुआ है। उन्नीस सौ इकहत्तर में जब bharat पाकिस्तान के बीच युद्ध चल रहा था तो उस समय america ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया था और bharat को गेहूं देने से मना कर दिया था। उस समय रूस ने bharat को काफ़ी सपोर्ट किया था और काफ़ी हद तक, इसलिए america की दोस्ती पे भरोसा नहीं की जा सकती है। अभी america bharat से इसलिए दोस्ती करना चाहता है क्योंकि वह दुनिया में किसी भी देश को पनपते हुए, तेजी से बढ़ते हुए, तेजी से डेवलप होते हुए नहीं देखना चाहता है। जैसे अभी चाइना है, चाइना इतना तेजी से अभी डेवलप हो रहा है, जैसे ऐसा आकलन किया जा रहा है कि america को भी वह इकोनॉमी में पीछे छोड़ देगा आने वाले 20 से 30 सालों में, ऐसा आकलन किया जा रहा है। क्योंकि अब चाइना का इकोनॉमी जो है वह कितना 19 ट्रिलियन डॉलर हो चुकी है और इंडिया का इकोनॉमी 3.75 ट्रिलियन हो चुकी है, ट्रिलियन डॉलर हो चुकी है। और यही इसी प्रकार से america का इकोनॉमी 21 ट्रिलियन डॉलर है, जो जल्द ही ऐसा प्रतीत हो रहा है america को कि चाइना मुझे पीछे छोड़ देगा, इसलिए इसलिए वह चाइना को कंट्रोल करने के लिए नाटो प्लस में जुड़ना चाहता है और चाइना को चारों तरफ से घेरना चाहता है america. खैर, चाइना सिर्फ america के लिए सरदर्द नहीं है, चाइना बहुत से देशों के लिए, bharat के लिए भी सरदर्द है, ताइवान के लिए भी सरदर्द है और जितने भी दुश्मन देश है चाइना के, उनके लिए भी सरदर्द है। चाइना सिर्फ america के लिए नहीं है। अगर चाइना, अगर america चाइना को काबू भी कर रहा है, कंट्रोल भी कर रहा है, तो वो सही एक तरह से कर रहा है, हम लोगों के लिए फायदेमंद है। लेकिन अगर हम लोग नाटो प्लस में जुड़ते हैं तो इससे हम लोगों के दुनिया के और भी तमाम देशों से हम लोगों को रिश्ते व दोस्ती खराब हो सकती है। जैसे अभी हम लोगों का रूस से दोस्ती खराब हो सकती है और हम लोग रूस की दोस्ती को भूल नहीं सकते क्योंकि उन्होंने हम लोगों को काफ़ी बार उन्होंने बचाया। उन्नीस सौ इकहत्तर में वीटो लगाकर भी उन्हों, उन्होंने हम लोगों को बचाया, इसलिए उसकी दोस्ती को भुलाया नहीं जा सकता। america पर भरोसा करना गुनाह है। दुनिया की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होगी छोटा joebiden बुढ़ऊ पर भरोसा करना, क्योंकि यह है ही वैसा ही, इस पर भरोसा के लायक नहीं है। america से दोस्ती या दुश्मनी करना समझ लो खतरा मोल लेना, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ, आप लोगों को समझ में आता होगा कि चलो दुश्मनी करना खतरा मोल लेना है, लेकिन दोस्ती करना तो अच्छी बात है। दोस्ती करना दुश्मनी करना से और भी खतरा ज़्यादा मोल लेना है। क्या क्या है इसके पीछे कारण कि america अगल बगल में जो भी देश को मारेगा तुम्हारा बगल में और तुम्हारे यहाँ हथियार रखेगा। तुम्हारा अगर बगल का देश तुमसे स्ट्रांग है तो तुम ही को खींचेगा, तुम्ही को थूरेगा जो तुमसे स्ट्रांग है वो। अभी जैसे इंडिया और चाइना के बीच अगर युद्ध होता है तो ये america के इंडिया में रख के और चाइना को अगर मारता है, चाइना क्या करेगा, इंडिया को देखेगा, इंडिया को थूरेगा चाइना, यही बात हो जाता है। जैसे अभी रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे विवादों में यूक्रेन को नाटो नाटो में जोड़ने की बात की जा रही थी, उसी समय रूस ने इस पर आपत्ति जताते हुए उन्होंने मना किया यूक्रेन को नाटो में जुड़ने से, लेकिन यूक्रेन ने ना मानते हुए अमेरिका के बहकावे में, अमेरिका के बहलाने फुसलाने से वह फुसला कर चोट्टा यूक्रेन उसमें फुसला गया अमेरिका के joebiden वो बुढ़ऊ के फुसलाने में। अब ये क्या कर रहा है बुढ़ऊ, उसको हथियार बेच के उसको लूट रहा है, अमेरिका यूक्रेन को वहीं पे मार रहा है, उधर से रूस थुर रहा है, इधर से इसका हथियार बेच के ये भी कमा रहा है, सब तरह से चला गया। इसी तरह से सऊदी अरब में करता है, इसी प्रकार से पाकिस्तान में करता है, ये हर जगह यही काम करता है, इसका कोई काम नहीं है हथियार बेच के इसे दुनिया से पैसा कलेक्ट करना। हो गया आजकल का बाबा जी हो गया, बाबा जी, बाबा जी का काम क्या होता है, जजमानों से पैसा इकट्ठा करना। उसी प्रकार से इसका भी काम है, जजमानों से पैसा अपने इकट्ठा कर रहा है अभी कौन, अमेरिका। इसको एक तरह से और आप लोग कल्पना कर सकते हैं कि आप लोग को, आप लोग का कोई भी बेस्ट फ्रेंड होगा जो सबसे अच्छा फ्रेंड है, उसको आप उसके साथ आप रूममेट बन जाइए, यानी उसका आप रूममेट बन जाइए उसका, वो देखिए आप लोग के बीच में वही जो दोस्ती होती है वह उसके बीच दरारें पड़ने लगती है उन दोनों के बीच। इसलिए क्या होता है, जो बेस्ट फ्रेंड होता है वह हमेशा रूममेट नहीं बनेगा, बेस्ट फ्रेंड की तरह ही रहेगा अपने लिमिट में ही। यानी हम लोगों को अमेरिका के साथ इस तरह से व्यवहार रखना है, ना ही अधिक दोस्ती करना है, ना ही अधिक दुश्मनी करना है, एक मीडियम भावना से रखना है। हमको अमेरिका को भी कंट्रोल में रखना है और रसिया को भी कंट्रोल में रखना है, दोनों को हम लोगों को बैलेंस बनाते हुए चलना है, ताकि हम इधर से चाइना पर भी हम लोगों को काबू पाना है, दूसरी तरफ से अमेरिका का भरोसा नहीं है कि कब वो कहाँ हेल्प करेगा कहाँ नहीं हेल्प करेगा। उधर से रूस से भी हम लोगों को दोस्ती अच्छी रखनी है, क्यों, इसरो कंपनी को हम लोग को अच्छा रखने के लिए रूस से भी अच्छी रखनी है, क्योंकि इसरो कंपनी में नासा हम लोगों का हेल्प करता नहीं है, रूस ही है जो हम लोगों को हेल्प करता है काफ़ी हद तक। तो हम लोग यदि बेस्ट फ्रेंड को अपना रूममेट बना लेते हैं तो हम लोग दो दोस्तों के बीच में दरारें उत्पन्न होने लगती है कामकाज को लेकर और भी तमाम चीज़ों को लेकर। इसलिए यही होता है कि हम लोग को दो जो बेस्ट फ्रेंड होते हैं उन लोगों को काफ़ी करीब नहीं आना चाहिए, एक लिमिट में रहना चाहिए। अमेरिका बार बार चाइना की धमकी देते हुए इंडिया को धमकाता है, डराते रहता है कि चाइना से निपटने के लिए तुमको नाटो में ज्वाइन करना ही पड़ेगा। तो इस बार ने हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ईंट का जवाब पत्थर से देते हुए उन, उनको साफ साफ बता दिया है कि हम चाइना से मुकाबला करने के लिए अपने सक्षम है, हमारे देश की 142 करोड़ जनता सक्षम है। आप लोग कमेंट में जरूर बताना कि आप लोग चाइना से युद्ध करने के लिए सक्षम हो या नहीं। तो एस जयशंकर ने ईंट का जवाब पत्थर से देते हुए अमेरिका को चुटक समझा दिया कि हम लोग काफ़ी अपना ही हम लोग निपट लेंगे, इसमें हमको नाटो में ज्वाइन करने की आवश्यकता नहीं है। और इस प्रकार से यह जवाब सुनकर अमेरिका सदमा में चला गया है, कोमा में चला गया है। उसी के इलाज के लिए भारत के नरेंद्र मोदी जा रहे हैं इधर से फिर से कुछ लेकर। अभी अमेरिका पूर्ण रूप से चाइना को कंट्रोल करना चाहता है। एक समय एक समय ऐसा था कि रूस जब चाइना को मारने के लिए आ रहा था उस समय अमेरिका ने चाइना को बचा लिया था रूस से, और अभी ऐसा स्थिति बन गया है कि अमेरिका चाइना को मारने के लिए जाता है तो वह रूस उसको बचा ले रहा है। ऐसा स्थिति बन गया अभी फिलहाल के लिए। अमेरिका का जो अभी फिलहाल जो राष्ट्रपति है joebiden, ये बुढ़ऊ को कोई वैल्यू नहीं देता है, इसको कोई महत्व ही नहीं दे रहा है। उत्तर कोरिया का जो किम जोंग है, जो वहाँ का पगला है, वो क्या करता है, इसको दिन दहाड़े धमकाता है। ये बोलता है कि ज़्यादा अगर ज़्यादा अगर कुछ कहोगे तो मैं यहीं पे बगल में ही जापान पे ही इसी को साफ कर देते हैं परमाणु बम पटक के। उसको परमाणु बम पाकिस्तान में ही चोटा बेच दिया था। उत्तरी कोरिया के पास परमाणु बम नहीं था, उसको ही पगला ही जो था पाकिस्तानी चोट्टाई आतंकवादी वाला, यही उसको जाके उठा के दे दिया है। फिलहाल आप लोग देख ही सकते हैं रूस व यूक्रेन की अभी भी लड़ाई जारी है। अभी भी america हथियार इसको दे रहा है, अभी भी रूस उससे खरीद रहा है और बोलता है कि हम आर्थिक सहयोग कर रहे हैं उसको। आर्थिक सहयोग वगैरह कुछ नहीं कर रहा है, उसी के जो फायदे होते हैं उसी में से कुछ दे देता है इसको और इसी तरह से अपना नाम कमा रहा है। america इसको कोई सहयोग नहीं कर रहा है, इसी से वह इसी तरह का व्यापार वह इंडिया के साथ करना चाहता है, क्योंकि इंडिया और चाइना के बीच अगर युद्ध हो तो घमासान युद्ध होगा ही, और इंडिया एक मजबूत देश है, एक स्ट्रॉन्ग देश है। इंडिया ज़्यादा हथियारों का एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर सकता है, ज़्यादा हथियारों को मंगवा सकता है। इसलिए ऐसा america को लगता है कि अगर इस ये दोनों को हम किसी तरह से लड़वा लेंगे तो हमारा ज़्यादा हथियार का इसमें सेलिंग हो जाएगा, ज़्यादा हथियार बिक जाएगा। आप लोग america के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट में ज़रूर बताना। तब तक के लिए धन्यवाद।